सावनेर शहर में एक निजी कंपनी द्वारा भूमिगत केबल बिछाने का काम बड़े पैमाने पर चल रहा है। इसी दौरान नेहरू मार्केट के बगल में भूमिगत केबल बिछाए जाने के दौरान सतवा माता क्षेत्र में जलापूर्ति पाइपलाइन फूट गई और हजारों लीटर पानी बर्बाद हो गया। जब तक इस पाइपलाइन की ऊपर से मरम्मत नहीं हो जाती है, नागरिकों को कृत्रिम जल संकट का सामना करना पड़ेगा। कुछ नागरिकों ने शिकायत की है कि बिना अनुमति के यह अंडरग्राउंड केबलिंग का काम किया जा रहा है। संबंधित विभाग के इंजीनियर की अनदेखी के कारण इस तरह की घटना हुई है। स्थानिकों द्वारा कहा जा रहा है कि केबल ऑपरेटर ने इंजीनियर को नगद नारायण के दर्शन कराकर मामला निपटाने का प्रयास किया जा रहा है। नगर पालिका की अनुमति के बिना अंडरग्राउंड बिछा रही केबल कंपनी ने सतवा माता क्षेत्र में जलापूर्ति पाइपलाइन तोड़ दी। यह घटना 26 तारीख की शाम करीब 4 बजे नेहरू मार्केट इलाके में हुई है। इसमें क्षेत्र के नागरिकों को कृत्रिम जल संकट का सामना करना पड़ेगा और इस प्रकार की नगर परिषद कर्मचारी को सूचना देने के बाद भी उसकी लापरवाही से ऐसा हुआ है। बताया जा रहा है कि इसके लिए नगर प्रशासन और संबंधित जल आपूर्ति विभाग पूरी तरह जिम्मेदार है तथा उक्त घटना की उच्च स्तरीय जांच कर दोषी पर उचित कार्रवाई की मांग उठने लगी है। सावनेर शहर में एक केबल कंपनी द्वारा भूमिगत केबल बिछाने का काम जोरों पर चल रहा है और कहा जा रहा है कि इसके लिए इस कंपनी ने नगर पालिका से उचित अनुमति नहीं ली है। जहां से सावनेर शहर में सड़क के पास पानी की पाइपलाइन और भूमिगत बिजली केबल बिछाई गई है। नगर परिषद के मानचित्र के अनुसार जानकारी कितनी दूर है, लेकिन केबल कंपनी ने नगर पालिका की अनुमति लिए बिना ही केबल बिछाना शुरू कर दिया। इसमें 26 तारीख को कोई भी इजाजत नहीं ली गई। जहां से सावनेर शहर में सड़क के पास पानी की पाइपलाइन और भूमिगत बिजली केबल बिछाई गई है। आदि की जानकारी मानचित्र के अनुसार जानकारी को पुख्ता न करते हुए तथा केबल कंपनी ने नगर पालिका से अनुमति लिए बिना ही केबल बिछाने के दौरान उक्त घटना घटित होकर हजारों लीटर पेयजल जाया हुआ। उक्त घटना के जिम्मेदार केबल कंपनी व नगर प्रशासन के संबंधितों पर कार्रवाई की मांग की जा रही है। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।